Good morning student. Today we are going to start next topic punctuation mark. तो पहले हम देखते हैं कि पंक्चुएशन मार्क कहते किसे हैं। तो punctuation show us how to structure sentences and how each sentence should be read. कैसे एक सेंटेंस को बनाया जाता है और कैसे उसे पढ़ा जाता है या कैसे उसे पढ़ा जाना चाहिए। तो देखिए सबसे पहले लिखा है ऊपर रीड द फॉलोइंग सेंटेंस। कुछ सेंटेंस हैं, देखिए हम इसे कैसे पढ़ते हैं। Ravi is good player. What is your name? Kamal, are you crying? Oh, he got hurt. Wow, what a beautiful house. तो देखिए हमने इस सेंटेंस में किस तरीके से हमने इन्हें पढ़ा, ये टोटली डिपेंड करता है कि पंक्चुएशन मार्क क्या लगे हुए हैं, ठीक है, जिससे हमें सेंटेंस समझ में आता है कि हम क्या करने जा रहे हैं, हम क्वेश्चन पूछने जा रहे हैं या हम सरप्राइज्ड हो रहे हैं, ठीक है। तो देखिए पहले है सबसे, आप देखिए नीचे वाली लाइन में लिखा है please try to find the following sign in above sentence, full stop, question mark, comma, exclamatory mark and capital letters. तो सबसे पहले है फुल स्टॉप, इसे समझते हैं हम सबसे पहले एग्जाम्पल से फुल स्टॉप कहते किसे हैं। देखिए पहला एग्जाम्पल है रवि इज गुड प्लेयर। तो जहां पे सेंटेंस खत्म होता है वहां पे हम फुल स्टॉप का यूज करते हैं, जैसे कि आप प्लेयर के बाद देख रहे हो Ravi is good player. Second है question mark, what is your name. यहां पर हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि व्हाट इज योर नेम, आपका नाम क्या है। जब हम किसी से कोई क्वेश्चनिंग करते हैं तो उसके आगे हमें ध्यान रखना होता है कि हमें कौन सा मार्क लगाना होता है। तो यहां पर हम क्वेश्चन मार्क का यूज करेंगे। उसके बाद थर्ड वन इज कॉमा। अब कॉमा देखिए इसे हम कैसे समझते हैं। तीसरा जो एग्जाम्पल है Kamal, are you crying. Kamal के बाद हम थोड़ा सा रुके, थोड़ा हमने विराम लिया, उसके बाद हम पूछ रहे हैं आर यू क्राइंग। तो कमल के बाद जो मार्क हमने यूज किया है उसे हम क्या बोलते हैं, कॉमा बोलते हैं। और उसके बाद इसमें दूसरा मार्क क्या यूज हुआ है, आर यू क्राइंग, ये क्वेश्चन मार्क है। तो कमल के बाद हम रुके तो हमने क्या लगा दिया यहाँ पे, कॉमा का हमने यूज किया। तो जहां पर हम सेंटेंस में हमें बीच में विराम लेना होता है तो वहां पर हम क्या करते हैं, कॉमा का यूज करते हैं। Last one is exclamatory mark and capital letter. तो देखिए फोर्थ में है ओह ओ के बाद हमने देखिए ओ ही गॉट हर्ट, तो हमने यहाँ पर एक्सक्लेमेटरी यानी विस्मयाबोधक, ठीक है, जहाँ पर हम थोड़ा हमें या सरप्राइज होता है, ठीक है, जैसे हमने फिफ्थ वाला है wow what a beautiful house, ठीक है, हमें एक सरप्राइज के रूप में हम बोल रहे हैं कि wow what a beautiful house. तो वाव के बाद जब हम जो हमने मार्क का यूज किया उसे क्या बोलते हैं, exclamatory मार्क बोलते हैं। इसमें जैसे और भी कुछ आपके सेंटेंस आ जाएंगे, ठीक है, और भी कुछ वर्ड है जैसे सो स्वीट, ठीक है, बहुत अच्छा, हम कई बार बोलते हैं सो स्वीट, किसी बच्चे को देख के बोलते हैं हम सो स्वीट, ठीक है, तो वहाँ पर आपका exclamatory मार्क का यूज हो जाएगा। वाव पे आ ही गया है। अमेजिंग, अमेजिंग, ठीक है, आश्चर्य हम व्यक्त कर रहे हैं, तो वहाँ पर भी क्या आ जाएगा, exclamatory मार्क का यूज हम करेंगे। उसके अलावा हम ये देखते हैं कि कैपिटल लेटर कहाँ पे यूज होना है। तो exclamatory जो भी वर्ड हम यूज करते हैं उनके स्टार्टिंग में आपका कैपिटल लेटर आता है, और जो भी नाम हम किसी भी सेंटेंस में यूज करते हैं, ठीक है, वहाँ पर आपका कैपिटल लेटर आता है, और कोई सेंटेंस हम स्टार्ट करते हैं तो वहाँ पर कैपिटल लेटर आना चाहिए। ये हम पंक्चुएशन में हमें ध्यान रखना होता है। तो चलिए नीचे क्या लिखा है देखिए, so children full stop will be used at the end of every simple sentence, जो कि मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, end of every simple sentence. Simple sentence के बाद जब वो सेंटेंस खत्म होता है, फिनिश होता है, तो उसके एंड में हम क्या करते हैं, फुल स्टॉप का यूज करते हैं। Question mark will be used when we ask question, ये भी हमने आपको बता दिया। Comma for a little pause, देखिए हम जहां पर थोड़ा रुकते हैं, विराम लेते हैं। वाइल exclamatory मार्क, ठीक है, when surprise और इमोशन, देखिए सरप्राइज भी आ गया और इमोशन भी आ गया, are shown and capital letter in the beginning of a sentence, वो भी मैंने आपको बता दिया कि जब हम सेंटेंस को स्टार्ट करते हैं तो कैपिटल लेटर का हमें विशेष ध्यान रखना होता है, ठीक है, और किसी भी व्यक्ति का हम नाम लेते हैं तो वहाँ पर भी हमें कैपिटल लेटर का ध्यान रखना होता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि हमने पंक्चुएशन का मार्क, पंक्चुएशन मार्क का हम यूज़ कहाँ पर करते हैं और किन किन चीज़ों को हमें देखना होता है इनके अंतर्गत, तो ये चीज़ समझ में आ गई होगी। अगर आपको ये समझ में आ गया है तो आपके लिए एक छोटी सी एक्सरसाइज नीचे है, use the appropriate punctuation mark and capital letter where required. तो आपने ये जो चार सेंटेंस हमने दे रखे हैं ये आपने स्वयं करने हैं, ये आपके लिए होमवर्क है, और आपने इनको कितना समझा इसके लिए आपने क्या करना है, कमेंट बॉक्स में इनके आंसर देने हैं, जिससे हमें ये समझ में आएगा कि हम जो समझाना चाह रहे हैं वो आपको कितना समझ में आया। और अगर कहीं कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट्स बॉक्स में हमें लिख के भेज सकते हैं। चलिए तब तक।